कैसे हो आप सभी? गाइस आज का हमारा practice set है 125 और हर बार की तरह आज भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप, UP, TGT, PGT, LT grade या फिर DSSSB, तो बिल्कुल आपके लिए हेल्पफुल वीडियो रहेगा। बिल्कुल आपको देखना चाहिए। ugc net के लिए भी बेसिक अगर तैयार करें तो उसके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए वीडियो को और देखते हैं कि आज के सेशन में क्या खास है हमारे पास। सबसे पहला उस सबसे पहले जो नए जुड़े हैं चैनल से वो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, लाइक शेयर शेयर वीडियो को ज़रूर करना है। चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर, which play of Shakespeare do the characters Voltimand and Cornelius. तो ये जो दोनों कैरेक्टर हैं वोल्टीनेंट वोल्टीमेंट एंड कॉर्नेलियस, तो ये कहाँ पर अपीयर होते हैं, कौन से प्ले के अंदर? The Merchant of Venice, Much Ado About Nothing, Hamlet या फिर मैकबेथ। तो इन दोनों कैरेक्टर की अगर हम बात करें तो ये बिल्कुल हमें मिलते हैं कहाँ पर? बी ऑप्शन, सी ऑप्शन रहेगा हैमलेट। ठीक है, हैमलेट हमारा आंसर होगा। हैमलेट में हमें ये दोनों कैरेक्टर मिलते हैं। ठीक है, जो हैमलेट है, जो हमारी मर्चेंट ऑफ वेनिस है, वहाँ पे पोर्सिया और साइलोक की बात करेंगे। वहाँ के जो लीड कैरेक्टर हैं पोर्सिया और साइलोक। मैकबेथ में लेडी मैकबेथ और किंग डंकन है जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर हैं। मच अडू अबाउट नथिंग में आपको बेनेडिक्ट, डॉन पेड्रो और बीट्राइस, ये कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर मिलते हैं जो पूछे जा सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, O God O God how very stale and unprofitable seems to me all the uses of this world. तो ये इंपॉर्टेंट लाइन कहाँ पर नजर आती है आपको? है ये मैकबेथ, ओथेलो या फिर किंग लियर? कहाँ की बात करेंगे हम लोग इसके अंदर? तो बिल्कुल ये जो आंसर रहेगा आपका ऑप्शन ए होगा, यानी कि हैमलेट में ही ये लाइन हमें मिलती है और हैमलेट में हैमलेट से ही रिलेटेड लाइन है। ठीक है, सॉली लकी है ये हैमलेट के द्वारा, बहुत इंपॉर्टेंट, तो बिल्कुल आप इसको याद रखिएगा। चलिए, choose the one that does not match, इनमें से कौन सी मैच नहीं कर रही है वो uh, जो मैचिंग है वो आपको सेलेक्ट करनी है। इसमें Touchstone As You Like It में मिलता है, बिल्कुल सही है। गॉनरिल किंग लियर में है, बिल्कुल सही है, उसकी बेटी है। सिन्ना जूलियस सीजर में है, बिल्कुल सही है। ये भी गोबो ट्वेल्थ नाइट, ये गलत है आपका, गोबो ट्वेल्थ नाइट में नहीं मिलता है। गोबो की बात करें तो ये बिल्कुल आपका कहाँ पर मिलेगा, मर्चेंट ऑफ वेनिस में। ठीक है, तो ये जो आपका डी ऑप्शन है ये गलत है। तो ये आपका गोबो कहाँ पर मिलता है, मर्चेंट ऑफ वेनिस में। ठीक है, याद रखिएगा इसको। चलिए देखते हैं आगे। Which of the following lines by Shakespeare is repeated several times in Virginia Woolf's Mrs. Dalloway? Virginia Woolf के मिसेस डेलोवे में एक इंपॉर्टेंट लाइन है जो uh, काफ़ी बार रिपीट की जाती है, तो वो कौन सी है? If music be the food of love, play on, fear no more the heat of the sun nor the furious winter's rages, those are pearls that were his eyes, There is a tide in the affairs of man. तो कहाँ पर आपको ये लाइन मिलेंगी? तो बिल्कुल जो पहला ऑप्शन है यानी कि ए की बात करेंगे हम लोग, जो ए ऑप्शन है वही हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा, जो if music be the food of love. और ये जो लाइन है ये कौन से प्ले के अंदर है? ये ट्वेल्थ नाइट में मिलती है, ड्यूक ऑर्सिनो के द्वारा इसको बोला जाता है। स्टार्टिंग ही इसी से होती है इस प्ले की। The moon doth her delight, look round her when the heavens are bare. तो ये देखिए कहाँ पर आपको मिलेगी, वर्ड्सवर्थ की कौन सी पोएम में आपको ये लाइन मिलती है? The fountain, the prelude, immortality और या फिर टेबल्स टर्न्ड। तो ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। और ये जो लाइन है आपको the moon dot doth her delight, look round her when the heavens are bare, तो ये आपको नज़र आती है गाइज, बिल्कुल ये इमॉर्टैलिटी ऑड की लाइन है, इमॉर्टैलिटी और सी ऑप्शन पे जाएंगे। We are passed by heavy laws, where does this line appear? कहाँ पर आती है ये लाइन? ये भी वर्ड्सवर्थ की सारी की सारी पोएम्स हैं, तो आपको ये लाइन वर्ड्सवर्थ की कौन सी पोएम में मिलेगी? तो बिल्कुल फाउंटेन की बात हो रही है यहाँ पर, फाउंटेन में आपको ये लाइन मिलती है। Dust as we are, the immortal spirit grows like harmony in music. Where does this line appear? Does dust as we are, the immortal spirit grows like harmony in music. तो द प्रिल्यूड की है, डैफोडिल्स की है, सॉलिटरी रीपर की है या फिर द माइकल की है। तो ये लाइन आपको प्रिल्यूड की बुक वन में मिलती है, ठीक है, प्रिल्यूड की बुक वन में मिलती है। Who calls ode to autumn perhaps the nearest to perfection? कौन जो जॉन कीट्स की ऑड टू ऑटम है तो उसको कौन कहता है perhaps the nearest to perfection? Matthew Arnold, Francis Bacon, P B Shelley या फिर ए सी स्विनबर्न। तो ये जो बात कह रहे हैं गाइस जॉन कीट्स की पोएम के बारे में ए सी स्विनबर्न ने कही थी, ठीक है। चलिए, I dislike mankind in general and if there was a person born without the faculty of open I am he. तो ये इम्पोर्टेंट लाइन कहाँ पर आती है? ये भी जॉन कीट्स की लाइन है और जॉन कीट्स ने ही इसको बोला है, तो बी ऑप्शन पे जा सकते हैं। This poem is in Spenserian stanzas. ये पोएम आपको स्पेंसरियन स्टेंजा में मिलेगी और ये प्रेजेंट करती है कि स्टोरी को इलोपमेंट, इलोपमेंट हो जाता है किसी को साथ लेके फरार हो जाना। तो प्रोफिरा एंड मेडलाइन, तो कहाँ पर आपको ये मिलती है? इन दोनों की स्टोरी कौन सी पोएम में मिलती है? Bright star, ode to autumn, Endymion या फिर इसाबेला। तो ये आपको मिलेगी इसाबेला के अंदर आई थिंक, ठीक है। हाँ बिल्कुल, ये आपको इसाबेला में ही मिलती है। आ, नहीं मुझे कुछ गलत लग रहा है, इसमें ऑप्शन ही नहीं है ऐसा लग रहा है मुझे। हम्म, इसमें ऑप्शन ही नहीं है आपका, इसाबेला भी नहीं बनेगा इसका, पोर्ट ऑफ बासिल। तो ये आपका ईव ऑफ सेंट एग्नेस है, ठीक है। एक और ऑप्शन ऐड कर लीजिए, ईव ऑफ Saint Agnes. तो इस पोएम से आपको ये लाइन मिलेगी। और जो कब आई थी ये लाइन? 1819 में आई थी, ईव ऑफ सेंट एग्नेस। चलिए, Lamb also tried his hand in writing plays in, जो लैम्ब थे, चार्ल्स लैम्ब थे, उन्होंने अपना राइटिंग मतलब प्ले राइटिंग में भी अपना हैंड, हाथ आजमाया था उन्होंने। तो 1806 में उनका एक फार्स एक्सेप्ट किया गया था ड्रूरी लेन में, लेकिन इट वाज अ फेलर, ये फेल हो गया था। तो what is the name of farce, इस फार्स का नाम बताना है। The South Sea House, Recollections of the South Sea House, Rosamund Grey, कौन सा होगा इसमें? तो ये तो मुझे लग रहा है इसमें भी कोई सा भी आंसर नहीं है। मिस्टर एच जो था उसका नाम था मिस्टर एच, एक सेकेंड, हाँ इसका देखें तो मिस्टर एच बनता है, मिस्टर एच ये उस फार्स का नाम था जो इनका फेलर रहा था एक। Who compose the poem a farewell to tobacco? A farewell to arms की बात नहीं हो रही, अ फेयरवेल टू टोबैको की बात हो रही है। तो इसमें सेंट कॉलेज की है, ओलिवर गोल्ड स्मिथ, जो, जोसेफ एडिसन या फिर चार्ल्स लैम्ब। तो ये पोएम भी आपकी चार्ल्स लैम्ब की है, याद रखिएगा, a farewell to tobacco. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one out of the following is not a dystopian novel? इनमें से कौन सा एक डिस्टोपियन नोवेल नहीं है? When the sleeper wakes, okay, when the sleeper wakes, 1984, Ridley Walker या फिर एनिमल फार्म। कौन सा डिस्टोपियन नोवेल नहीं है इसके अंदर? हाँ तो बिल्कुल इसमें जो आपका आंसर बनेगा वो बनेगा डी ऑप्शन, ठीक है, एनिमल फार्म आपका ये एक पॉलिटिकल एलिगोरी है, तो ये बिल्कुल भी आपका डिस्टोपियन नोवेल नहीं है। बाकी जो आपके व्हेन द स्लीपर वॉक्स है, 1984 है और रिडले वॉकर है, ये आपके सारे के सारे डिस्टोपियन नोवेल हैं। तो ये एक एलिगोरिकल नोवेला है, जॉर्ज ऑरवेल के द्वारा एनिमल फार्म को लिखा गया था, ठीक है। 17 अगस्त 1945 में पहली बार पब्लिश हुआ था इंग्लैंड में, तो बिल्कुल ये डिस्टोपियन नोवेल नहीं है। The first secular usage of the term epiphany, epiphany का सबसे पहले जो सेक्युलर यूज किया था वो किसने किया था? Oscar Wilde, Shakespeare, James Joyce या फिर मार्लो। तो किसके थ्रू इसका यूज किया गया था, ये बिल्कुल इसका आंसर देना है। तो सी ऑप्शन पे जाएंगे, James Joyce. The first secular usage of the term epiphany was done by Irish novelist James Joyce, a portrait of the artist as a young man in the first novel of Irish James Joyce, ठीक है। चलिए, अच्छा इसका आंसर नहीं दिया अभी, तो ये जेम्स जॉयस पे जाइए, सी ऑप्शन पे।
जेनेसिस जो एक लॉन्गेस्ट पोएम मानी जाती है, ये एक ओल्ड टेस्टामेंट स्टोरी पर बेस्ड थी। तो कंटेन्स नियरली कितनी लगभग लाइंस हैं इसके अंदर, 1000 लाइंस, 2000 लाइंस, 4000 या फिर 3000 लाइंस। तो इसमें जो है ये आपका डी होगा, यानी कि 3000 लाइन, डी ऑप्शन पे जाएंगे, 3000 लाइन को लगभग ये कंटेन करती है। Choose the playwright who was killed in a brawl. ऐसे प्लेराइट का नाम बताना है जो जिसकी जो डेथ हुई थी, जिसको मार दिया गया था ब्रॉल के अंदर। तो बिल्कुल ये जो आपका होगा ये है, डी ऑप्शन इसमें है नहीं, तो सी ऑप्शन पे ही हमारा आंसर मिल गया वैसे। तो एक लीडर भी माना जाता है उनको यूनिवर्सिटी विट्स का, ठीक है, जॉर्ज सेंसबरी ने इनको ये टर्म दिया था। उस टाइम पे इनको नहीं माना जाता था यूनिवर्सिटी विट्स, लेकिन बाद में जॉर्ज सेंसबरी ने इनको ये टर्म जो है इंट्रोड्यूस किया था और इनको माना था, ठीक है। तो इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क हैं जो क्रिस्टोफर मार्लो के, वो हीरो एंड लिएंडर हैं, टैम्बुरलेन द ग्रेट हैं और एडवर्ड सेकंड है, डीडो, क्वीन ऑफ कैथरेज, ये सारे के सारे हैं। तो उस उनको जो है ब्रॉल में इनको किल्ड किया गया था। चलिए, the plane dash after repairs, तो टेक ऑफ होता है प्लेन, मतलब रिपेयरिंग के बाद प्लेन जो है वो टुक ऑफ हो गया। तो बिल्कुल इसका जो रहेगा वो आपका होगा टुक ऑफ, ठीक है, टुक ऑफ पे जाएंगे। अच्छा, इसमें कुछ मुझे और भी बताना था, ये जो आपके बनेंगे, चलो इसका आंसर तो खैर टुक ऑफ, टुक ऑफ हो गया है, लेकिन टुक ओवर का मतलब क्या होता है, टुक ओवर बताना था आपको। तो बिल्कुल टुक ओवर की बात करें तो इसका मतलब होता है बिकेम रेस्पॉन्सिबल, किसी चीज़ के लिए रेस्पॉन्सिबल बन जाना। टुक ओके विद वंस हैंड, किसी के हाथ का मतलब होता है टू एक्सेप्ट या रिसीव समवन, ठीक है। चलिए, अच्छा, the two brothers dash over property dispute, तो दो लोगों के बीच जो है क्या हो गया, फॉल्स आउट होना है, फेल आउट है, फेल होना है या फिर फेल ऑफ है। तो बिल्कुल इसका जो आंसर होगा वो आपका बी ऑप्शन बन जाएगा, यानी कि फेल आउट। फेल आउट हो जाना, एकदम से विस्फोट हो जाना, जैसे एकदम से लड़ाई हो जाए बहुत खतरनाक वाली, तो उसको कहते हैं फेल आउट। फॉल्स आउट का मतलब भी सेम सेम ही होता है, बस इसमें पास्ट और प्रेजेंट का अंतर है, ठीक है। तो प्रेजेंट के अकॉर्डिंग अगर होता तो फॉल्स आउट हो जाता और पास्ट के अकॉर्डिंग है तो फेल आउट हो गया है, ठीक है, बस इतना अंतर है। और फेल ऑन की बात करें तो फेल ऑन होता है अटैक करना एकदम किसी के ऊपर, ठीक है। और फेल ऑफ का मतलब होता है सडनली गिर जाना या फिर एकदम से डाउन हो जाना किसी चीज़ का, फेल ऑफ होता है।
He has dash a new business establishment, तो बिजनेस सेटअप ही इसको तो आप कर ही देंगे, सेटअप होता है इसका, सेटअप हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। लेकिन इनके भी मतलब जान लीजिए। सेट आउट का मतलब होता है प्रस्थान करना, कोई यात्रा शुरू करना या कहीं पर जाना शुरू करना होता है, एक मार्क आउट करना भी होता है, ठीक है। सेट इन का मतलब होता है टू बिगिन, ये भी शुरुआत करना ही होता है वैसे। और सेट डाउन का मतलब होता है किसी चीज़ का राइटिंग में रिकॉर्ड रखना, सेटअप आ जाएगा आपका इसके स्टार्टिंग के लिए। विच इज़ इनकरेक्ट, इनमें से गलत बताना है कौन सा है, कौन से के साथ गलत प्रीपोजिशन यूज़ हो रही है, ये बताना था इसके अंदर आपको, ठीक है। तो एमलगमेट विद होगा, एंक्सस एट होगा, बाउंड टू होगा या फिर बेनिफिशियल टू। तो इसमें आपका जो एंक्सस है वो गलत है, क्योंकि बाकी सारे सही हैं आपके, जो एंक्सस है ये गलत है, क्योंकि एंक्सस होता है अबाउट समबडी समथिंग, अगर किसी चीज़ के बारे में एंक्सस है तो वो आपका हो जाएगा अबाउट, और अगर किसी व्यक्ति के लिए एंक्सस है तो फॉर समबडी हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हमारा आंसर मैंने बता ही दिया आपको। अच्छा, ट्वेंटी वन आंसर क्वेश्चन है हमारा, तो introduction he made some pertinent remarks, तो ऑन वे ऑफ इंट्रोडक्शन होगा, ऑन द वे इंट्रोडक्शन होगा, बाय वे ऑफ इंट्रोडक्शन या फिर इन द वे इंस्ट्रक्शन होगा, इंट्रोडक्शन होगा, क्या होगा इसमें? यस, बिल्कुल गाइज ये बढ़िया क्वेश्चन है वैसे। तो इसमें देखिए सी ऑप्शन पे जाना चाहिए हमें, बाय वे ऑफ होना चाहिए, ठीक है। By way of introduction he made some, देखिए इसका मतलब होता है according to the sense of sentence stable phrase preposition, मतलब एक तरीके से सेंस uh, के अकॉर्डिंग हम बाय वे ऑफ कर सकते हैं, ऑन वे ऑफ नहीं हो सकता है। ऑन द वे मतलब अब इंट्रोडक्शन के through he made some pertinent remarks, ये हो सकता है, तो बाई लगाना यहाँ पे सुटेबल रहेगा। लास्ट है हमारा Jacob's house is dash the way dash Delhi and Noida, तो ऑन द वे होगा, ऑन और बिटवीन आएगी, इन बिटवीन आएगी, नियर या फिर टू या फिर अक्रॉस टू। तो इसमें देखिए ऑन द वे होना चाहिए। जो जेकब का हाउस है ऑन द वे रास्ते में है, कहाँ पर? दिल्ली और नोएडा के बीच में जो रास्ता पड़ता है उस पर है, तो ऑन होगा और बिटवीन होगा, पहले ही ऑप्शन पे हम टिक कर देंगे, तो बिल्कुल यही हमारे हो जाएंगे। चलिए गाइज यही सेशन था आज का, आई होप आपको क्लियर हुए होंगे सारे क्वेश्चन अच्छे से, और नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए bye bye, take care, bye guys, पढ़ते रहिए, ओके।